जैहन दोस्तो स्वागत है आपका SSB क्राइक एक्जाम्स में आज की वीडियो में हम देखेंगे कि पाइलिट्स एविएटर्स क्यों पहनते हैं दोस्तो एविएटर्स को डिजाइन किया गया था पाइलिट्स को आस्मान में बेस्ट कावरज देने के लिए ये टियर ड्रॉप एंड रेक्टांगिलर शेप्ट एविएटर्स पाइलिट्स के आई सॉकिट्स को फुल प्रोटेक्शन देते हैं एविएटर्स को कमर्शिली येर 1900 से बेचा जाने लगा ये एविएटर्स की डिजाइन केपबल है ब्रॉड रेंज अफ लेंज को होल्ड करने के लिए ये एविएटर्स सिर्फ मिलिटरी पाइलिट्स ही नहीं बलकि कमर्शिल पाइलिट्स भी यूज़ करते हैं इन ग्लासस की आंटी ग्लेरिंग और यूवी प्रोटेक्शन इंशर करती है कि पाइलिट का विज़न हिंडर ना हो और ये पुराना ट्रेडिशन है कि पाइलिट्स की पहली चोईस एविएटर्स ही होती है 1935 में पहला एविएटर स्टाइल संग्लास प्रेडियूस किया था अमारिकन ओप्टिकल ने और वो थे यूएस आर्मी एर कॉप्स टी वन संग्लास और तब से पाइलिट्स की संग्लास की चोईस एविएटर्स ही रही है एविएटर संग्लास का चलन अमारिकन कल्चर में तब से बढ़ा जब मेक आर्थर की वर्ल्ड वार टू की एविएटर पहनी हुई फोटो सामने आई एविएटर्स एक स्टाइलिश संग्लास हैं जो की मैक्सिमम फेसस पर सूट करते हैं साथ में इनकी अपेरंस स्टांड आउट करती है इसमें कोई कमपल्चन नहीं कि पाइलिट्स को संग्लास के तौर पर एविएटर्स ही चुनना चाहिए लेकिन फिर भी हमने अधिकतर यही देखा है कि mostly पाइलिट्स इनहीं को चुनते हैं कमफर्ट, स्टाइल और ट्रेडिशन यह संग्लासेस तीनों ही क्राइटेरिया को फुल्फिल करते हैं इसी वज़े से इन्हें रिप्लेस करना लगभग नामुम्किन सा है फिर चाहे बात हो मिलिटरी या कमर्शिल पाइलिट्स की दोस्तो अगर आप कोई वडियो पसंद आई हो तो इसे आप दूसरे आस्परिंट्स के साथ भी शेयर कीजिए साथ में सब्सक्राइब कीजिए हमारे चानल SSB क्राइक एक्जाम्स को मिलते हैं आपसे अखली वडियो में जैहिंद अगर आप एक डिफेंस एस्परिंट हैं और SSB इंटर्व्यू, NDA, CDS, FCAT जैसे एक्जाम्स के लिए प्रिपेर कर रहे हैं तो आप SSB क्राइक एक्जाम्स के कोर्स को चेक करना ना भूलें आप हमारी लर्निंग अप्लिकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं